प्रश्न नंबर एक, स्वतंत्रता के बाद पंजाब में पंजाबी और हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों के मध्य किस बात पर विरोध खड़ा हो गया? आपके ऑप्शंस हैं एक, धर्म के आधार पर, दो, जाति के आधार पर, तीन, आर्थिक आधार पर या चार, भाषा के आधार पर। तो आपका उत्तर है भाषा के आधार पर। स्वतंत्रता के बाद पंजाब में पंजाबी और हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों के मध्य भाषा के आधार पर विरोध खड़ा हो गया। प्रश्न नंबर दो, पंजाब में सच्चर फॉर्मूला कब लाया गया? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, नंबर दो, दो सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, नंबर तीन, एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास या नंबर चार, दो सितंबर उन्नीस सौ पचास। तो आपका उत्तर है तीसरा, यानी कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास। तो पंजाब में सच्चर फॉर्मूला एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को लाया गया। प्रश्न नंबर तीन, फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में, नंबर दो, वर्ष 1955 में, नंबर तीन, वर्ष 1956 में या नंबर चार, वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में। तो आपका उत्तर है नंबर तीन, यानी कि वर्ष 1956 में। तो फजल अली आयोग की रिपोर्ट 1956 में प्रस्तुत की गई। प्रश्न नंबर चार, हिंदी समर्थन में सत्याग्रह आंदोलन में सबसे प्रभावित जिले कौन से थे? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक, रोहतक हिसार, नंबर दो, सिरसा फतेहाबाद, नंबर तीन, पंचकुला यमुनानगर या नंबर चार, महेंद्रगढ़ रेवाड़ी। तो आपका उत्तर है नंबर एक, रोहतक हिसार। तो हिंदी समर्थन में सत्याग्रह आंदोलन में सबसे प्रभावित जिले थे रोहतक और हिसार। प्रश्न नंबर पांच, 1955 में कहां पुलिस उपाध्यक्ष के दुर्व्यवहार के विरुद्ध जुलूस हुए? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक रेवाड़ी, नंबर दो सिरसा, नंबर तीन महेंद्रगढ़ या नंबर चार मेवात। तो आपका उत्तर है नंबर दो सिरसा। 1955 में सिरसा में पुलिस उपाध्यक्ष के दुर्व्यवहार के विरुद्ध जुलूस हुए थे। प्रश्न नंबर छह, अप्रैल 1955 में प्रदेश सीमा निर्धारण के लिए किस आयोग का गठन हुआ? नंबर एक हिसार, नंबर दो रोहतक, नंबर तीन सिरसा या नंबर चार गुड़गांव। तो आपका उत्तर है नंबर दो रोहतक। तो अप्रैल 1955 में प्रदेश सीमा निर्धारण के लिए रोहतक का गठन हुआ था।
प्रश्न नंबर सात, हिंदी क्षेत्रीय समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक फजल अली, नंबर दो गोपीचंद भार्गव, नंबर तीन बलवंत तायल या नंबर चार उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका उत्तर है नंबर तीन बलवंत तायल। तो हिंदी क्षेत्रीय समिति का अध्यक्ष बलवंत तायल जी को बनाया गया। आठवां प्रश्न, सिखों के नेता मास्टर तारा सिंह ने पंजाबी सूबे के लिए आंदोलन कब शुरू किया? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक 1955, नंबर दो उन्नीस सौ सत्तावन, नंबर तीन 1960 या नंबर चार उन्नीस सौ बासठ। तो आपका उत्तर है तीसरा 1960। तो सिखों के नेता मास्टर तारा सिंह ने पंजाबी सूबे के लिए आंदोलन 1960 में शुरू किया। प्रश्न नंबर नौ, 1965 में किसने पंजाबी सूबे की स्थापना हेतु मरण व्रत की घोषणा की? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक फतेह सिंह, नंबर दो मास्टर तारा सिंह, नंबर तीन प्रताप सिंह कैरो या नंबर चार गोपीचंद भार्गव। तो आपका उत्तर है नंबर वन यानी कि फतेह सिंह। 1965 में फतेह सिंह ने पंजाबी सूबे की स्थापना हेतु मरण व्रत की घोषणा की। प्रश्न नंबर दस, निम्न में से किसने पंजाब विभाजन का विरोध किया? तो आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक आर्य समाज, नंबर दो हिंदू महासभा, नंबर तीन जनसंघ पार्टी या नंबर चार इन सभी ने। तो आपका उत्तर है इन सभी ने, यानी कि आर्य समाज, हिंदू महासभा, जनसंघ पार्टी, इन तीनों ने ही विभाजन का विरोध किया। प्रश्न नंबर 11, 23 अप्रैल 1966 को जेसी शाह की अध्यक्षता में बने सीमा आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक 31 मई 1966, नंबर दो 30 जून 1966, नंबर तीन 15 जुलाई 1966 या नंबर चार 28 जुलाई 1966। तो आपका उत्तर है नंबर एक 31 मई 1966। 23 अप्रैल 1966 को जेसी शाह की अध्यक्षता में बने सीमा आयोग ने अपना प्रतिवेदन 31 मई 1966 को प्रस्तुत किया। प्रश्न नंबर 12, किस आयोग के एक सदस्य ने चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को हरियाणा में शामिल करने का विरोध किया? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक बवंत तायल आयोग, नंबर दो फजल अली आयोग, नंबर तीन जेसी शाह आयोग या नंबर चार सच्चर आयोग। तो आपका उत्तर है जेसी शाह आयोग। तो जेसी शाह आयोग के एक सदस्य ने चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को हरियाणा में शामिल करने का विरोध किया। प्रश्न नंबर तेरह, पंजाब पुनर्गठन विधेयक वर्ष 1966 को लोकसभा ने कब पारित किया? तो आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक 18 सितंबर 1966, नंबर दो 27 सितंबर 1966, नंबर तीन 2 अक्टूबर 1966 या नंबर चार 19 अक्टूबर 1966।
तो आपका उत्तर है नंबर एक, 18 सितंबर 1966। तो पंजाब पुनर्गठन विधेयक वर्ष 1966 को लोकसभा ने 18 सितंबर 1966 को पारित किया। प्रश्न नंबर 14, निम्न में से किस क्षेत्र को जेसी शाह आयोग ने हरियाणा में शामिल किए जाने की सिफारिश की थी? नंबर एक, चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को, नंबर दो नारायणगढ़ को, नंबर तीन जगाधरी को या नंबर चार उपरोक्त सभी को। तो आपका उत्तर है उपरोक्त सभी को। तो चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को, नारायणगढ़ को और जगाधरी को, इन सबको जेसी शाह आयोग ने हरियाणा में शामिल किए जाने की सिफारिश की थी। प्रश्न नंबर पंद्रह, हरियाणा राज्य की स्थापना एक नवंबर 1966 को किसकी सिफारिश पर की गई थी? आपके ऑप्शंस हैं नंबर एक लाल बहादुर शास्त्री, नंबर दो इंदिरा गांधी, नंबर तीन सरदार हुकुम सिंह या नंबर चार सर छोटूराम। तो आपका उत्तर है तीसरा सरदार हुकुम सिंह। तो हरियाणा राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1966 को सरदार हुकुम सिंह की सिफारिश पर की गई थी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, इसी तरह की ज्ञानवर्धक वीडियो हम आपके लिए रोज लेके आने वाले हैं जो आपको HSSC, HPSC एवं हरियाणा के तमाम परीक्षाओं के लिए उपयोगी रहेंगी। जय हिंद, जय हरियाणा, जय भारत, वंदे मातरम।